Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे wbyeats की एक स्पिरिचुअल पोम जिसका नाम है A Dialogue of Self and Soul. इसे उन्होंने 1933 में सबसे पहले पब्लिश किया था द वाइंडिंग स्टेयर नाम की एक पोइट्री कलेक्शन में। wbyeats Platonism and Eastern philosophy से काफ़ी इन्फ्लुएंस थे। एंड सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये दो फिलोसफीज़ क्या कहती हैं। अगर हम ईस्टर्न फिलोसफी की बात करें तो इसमें हिंदुइज़्म, जैनिज़्म एंड बुद्धिज़्म आ जाता है, जो कि mainly south eastern Asian countries में प्रेवलेंट है। एंड इनके अकॉर्डिंग जो हमारी सफरिंग्स होती हैं एंड सॉरोज, दुख दर्द होते हैं मेनली, उसका कारण होती है हमारी डिज़ायर्स। और अगर हम हमारी इन इच्छाओं को थोड़ा कम कर सकते हैं, क्योंकि हम उन्हें टोटली एलिमिनेट तो नहीं कर सकते, क्योंकि हम एक ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं, तो इससे क्या होगा कि हमारे मन को थोड़ी शांति मिलेगी। एंड दूसरी तरफ बात आती है प्लेटोनिज्म की, जो कि ग्रेट ग्रीक फिलोसोफर प्लेटो की फ़िलॉसफी है, ठीक है। उनके अकॉर्डिंग इस दुनिया में कुछ ऐसे एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स होते हैं, जैसे कि गॉड हो गए, उन्हें आज तक किसी ने देखा नहीं है, किसी ने टच नहीं किया, लेकिन हम सब उन्हें फील करते हैं, हमारा एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है उनके साथ। तो ये तो थे कुछ कॉन्सेप्ट्स जिससे कि William Butler Yeats इंस्पायर्ड थे। अब हम बात करते हैं A Dialogue of Self and Soul की। इसे टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट पार्ट में तो सेल्फ एंड सोल का एक डायलॉग होता है, यानी कि उनकी कॉन्वर्सेशन होती है। सोल रिप्रेजेंट करती है हमारी आत्मा को, हमारे दिल को। On the other hand self represent करती है ह्यूमन बॉडी को, यानी कि ह्यूमन माइंड को। क्रिश्चियन आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग सेल्फ को यानी कि बॉडी को ही सारे सिंफुल एक्ट्स के लिए ज़िम्मेदार ठहराया जाता है, क्योंकि वो ही अर्थली डिज़ायर्स की तरफ टेम्प्ट होती है, ठीक है। एंड सोल हमेशा पायस रहती है। लेकिन येट्स ने इसके कॉन्ट्रेरी लिखा है, क्योंकि वो मानते हैं कि दोनों इक्वल ही इम्पॉर्टेंट होते हैं। हम किसी एक की वैल्यू को कम करके दूसरे को ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दे सकते, क्योंकि दोनों ही पैरेलल चलते हैं। और इस चीज़ को सिग्निफाइड करता है इस पोम का सेकेंड पार्ट, क्योंकि उसमें सिर्फ सेल्फ का ही मोनोलॉग होता है। तो इस चीज़ से हम ये गेज कर सकते हैं कि wbyeats सेल्फ को भी इक्वल ही सिग्निफिकेंट मानते हैं। तो आइए अब हम इस पोम को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो इसके फर्स्ट स्टैंजा में सोल अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स बताती है। वो कहती है कि वही होती है जो बॉडी को गाइड करती है कि किस सिचुएशन में उसे कैसे एक्ट करना है। एंड इस स्टैंजा में एक जिगजैग एंशिएंट स्टेयर की बात की गई है, जिसका मतलब होता है हमारी लाइफ। ये चीज़ हमारी लाइफ को रिप्रेजेंट करती है।
जिगजैग मतलब हमारी लाइफ में कैसी सिचुएशन अराइज हो जाए, कैसे सर्कमस्टांसेस क्रिएट हो जाए, हमें कुछ भी नहीं पता होता। ये फुल ऑफ सस्पेंस होती है। तो कौन सी सिचुएशन में कौन सा स्टेप लिया जाएगा, ये सोल ही डायरेक्ट करती है बॉडी को। एंड एंशंट का मतलब है हमारी जो लाइफ है, जो जीवन है, वो बहुत पुराना है। एडम एंड ईव की स्टोरी आप लोगों ने पढ़ी है, वो जितना पुराना है उतनी ही पुरानी हमारी ज़िंदगी है और सोल भी उतनी ही पुरानी है, क्योंकि जो बॉडी है वो डिके होती रहती है। सोल आज इस बॉडी में है तो कल उस बॉडी में होगी, लेकिन वो एटर्नल रहती है। वो बहुत सालों से ऐसे ही चलती आ रही है, इसीलिए उसे एक्सपीरियंस है। इसके अलावा सोल ये भी बताती है कि ह्यूमन माइंड में जो बहुत सारे थॉट्स चल रहे होते हैं उन्हें इकट्ठा करने के लिए वो उन्हें एक जगह भी प्रोवाइड करती है। तो सेकेंड स्टैंजा में सेल्फ बोलती है, वो अपनी लाइफ का एक एक्सपीरियंस शेयर करती है और बताती है कि उसका एक फ्रेंड था जुंजो सेटो, एंड वो उसे एक सेक्रेड जापानीज ब्लेड दे के गया था। एंड ये एक ग्लास के जैसे चमक रहा था एंड काफ़ी शार्प भी लग रहा था। एंड इसे एक जापानीज़ लेडी के गाउन के कपड़े से रैप किया हुआ था। आप सोच रहे होगे कि सेल्फ हमारे साथ ये चीज़ क्यों शेयर कर रही है, क्योंकि ये ब्लेड एक सिंबल है। ये जुंजो के साथ हमेशा रहेगा। जुंजो इसे हर एक कंडीशन में बचा के अपने पास रखेगा, क्योंकि ये चीज़ सिंबलाइज करती है सोल को। सोल हमेशा ऐसे ही रहती है इंटैक्ट। एंड जिस कपड़े से उसे रैप करके रखा गया है वो सिंबलाइज करता है हमारी बॉडी को। अगर वो कपड़ा ख़राब हो जाएगा तो जुंजो उसको न्यू कपड़े से रैप कर लेगा। ऐसे न्यू कपड़े आते रहेंगे एंड अपना जो काम है वो करते रहेंगे, लेकिन ब्लेड सेम रहेगा। जो ब्लेड है वो सोल है एंड जो कपड़ा है वो हमारी बॉडी है जो कि आती जाती रहती है। इसका जो थर्ड स्टैंजा है वो फर्स्ट को ही कंटिन्यू करता है, जिसमें कि सोल ये पूछती है कि जो ह्यूमन माइंड है वो हमेशा कुछ क्वेश्चंस की सर्च में क्यों रहता है, मतलब उसे हमेशा कुछ ना कुछ जानना क्यों होता है, वो टिक के क्यों नहीं बैठता, जैसे कि उसे बर्थ, लाइफ एंड डेथ की मिस्ट्रीज़ को जानना है। एंड ये आज तक ऐसे ही घूमता रहा है जवाब पाने के लिए। एंड सोल इन सभी वैंडरिंग थॉट्स को इकट्ठा कर देती है, एक जगह पे कलेक्ट कर देती है। अब ऐसे ही इसका फोर्थ स्टैंजा सेकंड स्टैंजा को कंटिन्यू करता है, जिसमें कि सेल्फ कहती है कि जो सोल है वो तो हमेशा कंटिन्यू रहती है। जैसे उसके जो एक्शंस होते हैं, अगर बॉडी उसका साथ भी छोड़ जाती है तो उसके एक्शंस रुकते नहीं है, ठीक है, उसका मीडियम चेंज हो जाता है, यानी कि वो दूसरी बॉडी में एंटर कर जाती है, लेकिन वो अपने एक्शंस को पूरा करके ही छोड़ती है। जैसे उस ब्लेड को किसी कपड़े से रैप करके रखा गया है एंड वो कपड़ा किसी कारण ख़राब हो जाता है या फिर डैमेज हो जाता है तो उस पर नया कपड़ा चढ़ा दिया जाता है। इट मीन्स सोल अकेले एग्जिस्ट कर ही नहीं सकती, उसे अपने डीड्स को परफॉर्म करने के लिए कोई ना कोई मीडियम चाहिए ही होता है।
तो इसके फिफ्थ स्टैंजा में सोल कहती है कि जब सारे वेंडरिंग थॉट्स एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं तो इससे सेटिस्फैक्शन मिलती है, एक contentment, which is a stage of trance. और ये स्टेज किसी को ईजिली नहीं मिलती, इसके लिए वर्ल्डली डीड्स को रिनाउंस करना पड़ता है, मेडिटेशन करनी पड़ती है एंड फिर जाके हमें ये स्टेज प्राप्त होती है। एंड इससे हमारा हेवन के साथ एक स्पिरिचुअल कनेक्शन इस्टेब्लिश हो जाता है, ठीक है। एंड वो हमें मोक्ष के रास्ते पे लेके जाता है, विच मीन्स सेल्वेशन। और यहीं पे पहुंच के हमें हमारे सारे दुख तकलीफ़ों से मुक्ति मिलनी होती है, क्योंकि हमने सारी डिज़ायर्स को छोड़ दिया होता है।
और यहीं पे इसका फर्स्ट पार्ट ख़त्म हो जाता है एंड इसके सेकंड पार्ट में सिर्फ एक ही स्टैंजा है एंड उसमें सेल्फ ही बोलती है। वो कहती है कि हाँ, हम मानते हैं कि हमारी सोल एटर्नल होती है एंड वो डिफरेंट फॉर्म्स में रहती है। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि सिर्फ सेल्फ को ही सहनी पड़ती हैं। जैसे कोई फिजिकल पेन होता है तो उसका पेन बॉडी को ही होता है, इससे सोल का तो कोई लेना देना नहीं होता। इसके अलावा इस दुनिया में एग्जिस्टेंस का जो स्ट्रगल है वो भी बॉडी को ही करना पड़ता है। सबसे पहले तो उसके खुद की ग्रोथ होती है, इसके अलावा उसे अर्निंग देखनी होती है कि कैसे करनी है, ठीक है। कई बार उसे फाइट भी करनी पड़ जाती है एनिमीज़ के साथ। तो ये सब स्ट्रगल्स सिर्फ बॉडी ही सहती है, बॉडी ही करती है, सोल इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहती है। अब लाइफ तो सबकी सेम ही होती है, पहले सबका जन्म होता है एंड लास्ट में सबकी डेथ हो जाती है, लेकिन उसके बीच वाला जो फेज़ होता है वो बहुत ही स्ट्रगलिंग होता है एंड बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशंस को फेस करता है इंसान एंड वो फिर भी हार नहीं मानता एंड सोल का साथ देता है हर एक सिचुएशन को काउंटर करने में। ऑल दो क्रेडिट हमेशा सोल को ही दे दिया जाता है, बट ये एंडलेस मेहनत करता कौन है? सेल्फ, हमारी बॉडी। तो ये थे wbyeats के व्यूज़ सेल्फ एंड सोल को लेकर। आई होप आपको पोम समझ में आई होगी। तो अब हम मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।